और इस दिन जो भक्त चावल खा लेते हैं उनके लिए वो चावल कीड़े के समान माने गए हैं। dandraua sarkar 1008 के भक्तजनों को एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। एक काम का एकादशी है और इस एकादशी के व्रत का बहुत पुण्य फल माना जाता है। एक यज्ञ के समान इस एकादशी का व्रत का पुण्य फल माना जाता है। आप सभी इस एकादशी का व्रत कीजिएगा और इस एकादशी का अधिक महत्व जानने के लिए आप सभी हमारे dandraua sarkar 1008 फेसबुक पेज पर ज़रूर जुड़िएगा, हमारे पेज को फॉलो कीजिएगा। साथ ही दंदरौआ सरकार की डेली अपडेट और वहाँ के दर्शनों के लिए भी पेज को फॉलो कीजिए। मैं राघवेंद्र मिलूंगा अगली वीडियो के साथ। सभी को पुनः एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी को एक बार और अवगत करा दूं, एकादशी के दिन चावल खाना पूर्ण रूप से निषेध होता है और इस दिन जो भक्त चावल खा लेते हैं उनके लिए वो चावल कीड़े के समान माने गए हैं। इसलिए प्लीज़ आप लोगों से निवेदन है, एकादशी के दिन विशेष ध्यान रखें, घर में चावल ना बनाएं जब तक एकादशी का मुहूर्त चल रहा है। पारायण के बाद ही आप लोग चावल ग्रहण करें। यूँ तो चावल को महाप्रसाद माना जाता है, लेकिन यदि आप एकादशी के दिन चावल खाते हैं तो आपके पुण्यों को क्षीण करता है और कहीं ना कहीं आपको अपराध का भागीदार बना देता है। सभी को जय श्री राम।